गुड़ मार्निंग बच्चों, मैं सुरेंद गिरी, स्रीकृष्ट ब्यारी, इंदर काले पिसारा में, आप सभी लोगों का अब अग्नेंदन बंदन अवस्वारत करते हैं, आज हम कच्छा साथ इसेगड़ी पार्ठ तेल, आक्रों का प्रवंधन के बारे मां को बताएंगे आक्रों को एकत्रित करने के यह जो प्रथा है, हमारे देश में बहुत ही प्राचीन ब्योस्ता है, हमारे देश के राजा लोग अपने राज के आक्रों को एकत्रित करते थे, और उस आक्रों को एकत्रित करने के लिए अनेक प्रकार की विध्यों का विध्यों करते थे, जि करते थे जिसके रूप में केंद्री प्रभीत और उस केंद्री प्रभीत के माध्य से तो पहला है माध हम पहले नंबर से चलेंगे माध है माध है एक साथारण मासा में समालीजे की आंसर हम जो आकड़े होते हैं उन आकड़ों को जोड़ करके फिर इतनी उनकी संख्या होती है उसमें उसका भात करते हैं तो हमें माध है बागम हो जाता है जैसे माली जहां तीन आकड़े मिलेते हैं सरारण उठ में पांच, चार, और तिर इमाल जे तीन आकड़े देड़ हैं इन आकड़ों में माध हिंकावणान तो संख्याओं जाए हुआ हम चाहे हम जिसके नजर में से ली सकते हैं तो माध है बराबर होता है पूल, पढ़ों का यो, बटे, पूल, पढ़ों की संख्या और आपं फ़न को एकडा दिया गया है आप अब्सप्र के माधान सच्हा, वियसर प्रौपदों का यो, पढ़े, यो पूल, पढ़ों की संख्या, तो पढ़े, आपये हैं तो, य सापना, मुलों की तरे घ्राइव, पने रहे ता माधं की गष्यक्य 그래도, कि यहां दिखा गया है पूल पगोंटी संख्या तो अब जो यह आपने दिये गए हैं इनकी संख्या हम देखेंगे इनकी संख्या को तीन है तो यहां हम तीन लिख देंगे कि अब उपर वाले पगों को दोड़ेंगे पां दिन आज आज चार बारे बारे बटे तीन तीन का भाग हम परेंगे तीन चम्ते बारे इनका तीन अर्था माध्य बराबर है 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 हमारामार बात चार जाइब है बात का मतलब इर्व है आकडए जो यह माला हम Perry को प्राप्त होगा इस आफदे के आज पास होना उससे ओर क्राप्तलते हो है पैण 누म हमारा माध प्राप्त होगा वे हैस्तार में दोंत सब और इस आपशए हैं गे दिशन एंद्री प्रवित्ति के अतरगर, क्रतिमान के अतरगर, नमबर इसमान या करेंगे एए, आप नमबर दो देखेंगे, नमबर दो है बावलर, नमबर दो बावलर, बावलक का मतलब होता है, कि दिये हुए आपड़ों में, कोई संख्या, पितनी बावर, इसे संख्या आती है, वह दिये हुए आपड़ों का बावलक होता है, आप देखेंगे दिये, दार के मुथ में, इसे चार, चार, पॉंच, साथ, आठ, चार, एन दिव आपड़ों में, इस चार सबसे अधिक बारए आया है, आथा दिव आपड़ों में, जो संख्या सबसे अधिक बार आती है, वही संख्या, उसे दिव आपड़ों का महलर बता है, इन दीवे आपनों में हम देखे लिए तो इस चार सबसे अधित बार आया है इसलिए बावलक परावर हो जाएगा बावलक परावर चार को परावर होगा यानि करने मतलब यह होता है इस दो आपड़े दिए गए होंगे उन दिएवे आपड़ों में वह संख्षा सबसे अधित बार आएगी वही उस आपड़े का बावलक होगा यह नंबर दू अब हम नंबर टेल देखेंगे माध्यक माध्यक में जो आपड़ा जयाएगा उस आपड़ों में हम उसका पहले आवह और यह उप्रमा पहले आपड़े लिए देख लिए पांच साथ चाथ पाथ जार सल दस और रपर हम देखेंगे पांच साथ चांप जार आघ जार तस और बाएंट पीड में आपने दियक्तं अब्रमा। आवरा रोही तो आए क्रम मिन्हां को प्रव हत कुए आवह कि या था, ने चाहिए आवरेकव का माज़ं व्याय होत क्रूव negotiation में देखे तिर में आरोही क्रम में हम करते हैं बढ़ते क्रम में आगणों को करते हैं हनी सबसे पहले छोटी संख्या लिखेंगे फिर उसके बाद बड़ी संख्या तो सबसे छोटी संख्या चार पिर उसके बाद पांच है पांच के बाद अगली संख्या ता साथ के बाद अगली संख्या हो जाएगी आठ आठ पिर दस के बाद ग्यारे बारे अब यह जो आपना और दिया गया था जो तन्ख्यांद को दी गए जम संख्याओं को अरोहि करण में करें हम इस आपने को आपने को अभी कर सकते हैं जाये हम इधर से गीन सकते हैं बाले ज्याय और जाय आपको आपने करने के लिए एक सुत्र होता है यन प्लस वान बटे दुवान पर यन का मस्तव होता है यन बरावर पदों की संख्या पूले संख्या अब पदों में पूले संख्या गिने के कितनी है एक दो देट चार पांच है साथ यन पदों में पूले संख्या साथ है यहाँ साथ प्लस एक बटे दो अर्था आठ बटे दो काटेंगे दूचोब काद दूच कादू यन जो फामा पर होगा अब देवे आफरे में चोथा पर देखेंगे एक दो पेक चार यह चोथा पर हमारा आठ मेरा है इसले माथ्यक प्रावर हो जाएगा माध्रक पराबर जो उठाता रहे हां तो हमारा माध्रक जो है आथ हो गया अब अगिला इस्टेफ है प्रसाद अब हम प्रसाद को देख लेंगे अब प्रसाद हम तीवे आप्रो में प्रसाद में एकी आशरी दे देते हैं उसमें यहां करेंगे प्रसाद चार आच जार दस बाड़ा ए जो है इन आपड़ों में सबसे प्रसाद अराबर करते हैं सबसे बड़ी संख्या माइनस छोटी संख्या प्रसाद प्रसाद बराबर करता है बड़ी संख्या माइनस छोटी संख्या यह हुए आपड़ों में सबसे बड़ी संख्या बारह है तो हमें आप बारह करेंगे माइनस सबसे छोटी संख्या अचा है यहां चार इन्हें के इस तरह से खताने चले आप आप अनि प्रसाद का मत्लब होता है फ्यलाब कि यह आपड़ा कहां से कहां तक फ्यलाब तो प्रसाद को फ्यलाब करने के लिए अचार इस तरह से अब हम इन बताय वे इतने नियम है इस नियम उपर एक अधाय सवाल हग करते हैं जिसमें से सभी सवाल को दिखेंगे सवाल दिखेंगे और सवाल हग करेंगे एक सवाल इस प्यादार पर बताया जाएगा दिएम नहीं बताय को दो बाया दिएमने जिए आपर दो बाया दिएमने लिएगे आत्रों बारा माद बाग लेफ माद घर तर्फा प्रसाद याद यह प्रस्ण है अब आपरी उखे करें छेट पंदर एक्सो बीश पंदर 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 इन आपरों को हम गिनेंगे इन आपरों इन आपरों से हमें इतने सवाब आपरों करना है तो आव हम पहले नबर में माद या करें माद परावब पंदर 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 पदों की संख्या, अब इन पदों का हम क्यों करें ने, जो आयरा आज परिखेगे, तो हम यहां से जो करते सकते काई, पांच आर तेरे, तेरे पांच, अठारे, अठारे, पांदेश, छे उन्तीस, नाओ, आसी दो, तेर, चार, पांच, छे, छे आर, चोगड़े, चोगड़े, पांच, उन्नेश, उन्नेश, हुई 21, एक पाइस, यह दो, आसी दो, दो, एक तेर, पिनेट, चार, इस तरह से कुल पदों का युपपर हमने जप्ता दिया, तो 429, अब नीचे कुल पदों के संख्या, अब कुल पदों के संख्या, जिनेगे, एक, दो, ते, चार, पांच, छे, साथ, आख, नो, दस, ग्यारे, प्यार, पिनेट, पुल संख्या, जारे होगे, अब 11 तो हाँ, हम बहले 22 हमें देंगे, 11 तिया, 33, अब 42 बेसे, 33 घठा देंगे, 9, तो उसके सावने नहों गया, 99, जारे नोहां, 99, जारे नहां, जारे आख्या, अख्या, माध्य बराबर, 49, यह, हमारा यही एंसर है, इस दिये वे, आपरे का, जो माध्य है, वह जो है, 49 है, आप दूसरा आपको, पहुलत क्यान करना है, अब पहुलत, पहुलत, अब देखे, पहुलत में, हम दिये हैं, आपकों में देखे ही, कौर ऐसी संख्या है, जो सबसे अधिक बार आई है, तो हमें देखने में अस्पर दिखाई दे रहा है, कि पंद्रे सबसे अधिक अधिक अधा, तीन बार आया है, और कोई ऐसा प्रा नहीं कोई से अधिक बार आया हो, इसलिए बावलत प्रावम यो है, पंद्रे, पंद्रे हो गया है, अब दूसरा, इसके आगे है, माध्यप, माध्यप क्या करने के लिए, पहले इस आत्रों सुल्ट जो है, और वही करने, बनाएंगे, और वही करने बनाने के लिए, हम इसको करेंगे, आप देखें सबसे छोटी सिंख्या, अच्छे, आरो हिक्रम करेंगे, तो छे, रुपके बाद, आप, दस, दस गुबारा योगा है, फिर दस के बाद, पंद्रा आप, पंद्रे की बाद लिखेंगे, पंद्रे, पंद्रे के बाद पंद्रे के बाद 50, 50 के बाद 80, 80 के बाद 100, 120, ए आरो हिक्रम है, और आरो हिक्रम ऑनाते समय इतनी संखां कर्या यहां हम Text कर रहते हैं इन 10 को इस इसका वाइन और सबस्ससा क्वाज हिए अब आरोहिकरम में जरा थे दिए यान प्लाश वन बटे नुआ पर आप यान इस संचार फुल ग्यार प्लस एप बटे तो कि बटे दो दू एकां दू दू छक्का बार है अर्था सब्सक्राइब पर अब दीए हुए आगों में यह छक्षमा पताया है चाहे हम इधर रुक्ते गिनेगी चाहे इधर से जो छक्षमे नंबर करोगा वही उसकी जो है कि यह होगा तो अब माध्येद बड़ाबर नहीं न विटनेगे अ इसमें दिनेंगे एक दो ते चार पांट चट्वा इस चट्वा पन्दर प्राफ हो रहा है अब था माध्यर ब्राब्र पंदर है अब इस तरह से माध्यर क्यात करने के लिए दिये हुए आपको पढ़े आरोही क्रम में बनाने के बाद हम देचेंगे कि यह संख्या समया जो बिशम चेरें एंप वन पड़े तुमा पर प्रसुत्र लागु करें और यहां आपने लागु किया तो इनकी संख्यास कुल गया है जो बिशम है ग्याराफ प्रस एक पढ़े तो करिए कि यहां बार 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 पढ़े दो चट्वा पर लाए इस दिर वह आपनों में त प्रसार अब हम प्रसार कर देते हैं यहां प्रसार बड़ाबर सलसे सबसे बड़ी संख्या सबसे छोटी संख्या अब यह यह आपड़ों में सबसे बड़ी संख्या हमें यहां 120 है 120 माइनस सबसे चोटी संख्या अच्या अब बताएं कि 120 में से छह जाएगा एक सबसे हमें इस तरह से हम इस सवाल जांक कर लें आप इसमें से आपनों जो है पढ़ेंगे और इससे अधारी अगले बार में देंगे और समध्या नहीं होगा आपको फिर इसको यह बारे में दिखेंगे कर दो कर दो कर दो है